हाय एवरीवन, आज हम इडियम्स एंड फ्रेजेस का लेक्चर नंबर 15 स्टडी करेंगे। चलिए इस सेशन को स्टार्ट करते हैं। सामने स्क्रीन पे आपको आज के सेशन का पहला इडियम दिख रहा है, पढ़िए। By the sweat of one's brow. Brow मतलब आईब्रो और स्वेट का मतलब होता है पसीना, स्वेटिंग इसी से बनता है। अब आप समझिए, कोई व्यक्ति जब बहुत मेहनत करता है तो उसके पूरे शरीर से पसीना आता है और इसमें पसीना अपने आप में ही एक एक प्रकार से मेहनत की निशानी है। और फिर जब कोई व्यक्ति बहुत मेहनत करता है तो उसके आँखों के ऊपर से, आईब्रोज के पास से भी पसीना आता है। इमेज को देखिए, ये देखिए, एक व्यक्ति कोई काम कर रहा है नर्सरी में और ये देखिए यहाँ पर भी तो पसीना आता है, ये जो मत्था होता है यहाँ भी तो पसीना आता है, जिसे आप किसी कपड़े से या फिर अपने हाथ से है ना पोंछते हैं। तो ये क्या दिखाता है कि आप बहुत लेबोरियस हैं, आप बहुत मेहनत कर रहे हैं। तो if you get something by the sweat of your brow, तो आपने बहुत मेहनत से उस चीज को कमाया है। जैसे आप किसान के लिए इस बात का इस्तेमाल कर सकते हैं। एक मैंने पिछले सेशन में आपको फ्रेज पढ़ाया था बाय डिंट ऑफ, उसका भी यही मतलब था, मेहनत के दम पर। ठीक है, पढ़िए, by one's own hard work, अपनी मेहनत के दम पर। एग्जाम्पल देखिए, he has got this reputation in society, उसने समाज में ये रेपुटेशन अर्जित की है, ये इज्जत अर्जित की है। कैसे? अपनी मेहनत से, अपनी ईमानदारी से, अपनी निष्ठा से और अपनी मेहनत से। आप नंबर टू पे आइए, call a spade a spade. सरल है, जो जो कुछ है उसको वही कहना, मतलब आइडेंटिटी को छिपाना नहीं। एक कहावत है, चोर को चोर बोलना, मतलब ये नहीं कि कोई चोर है गलत है लेकिन उसे दिखाया जाए कि वो सही है, नहीं, सच को सच के तरीके से पेश करना। झूठ है तो बताना कि वो झूठ है, मतलब बहुत ही आउटराइट हो करके, प्लेन हो करके, फ्रैंक हो करके अपनी बात को कहना। समझ रहे हैं? To be frank, to speak frankly और प्लेनलेस को शो करना। Call a spade a spade का यही मतलब है, जो गलत है उसको गलत बोलना। यहाँ इस बात का ध्यान रखना है कि call a spade a spade का ये मीनिंग नहीं होगा कि जो सही है उसे सही बोलना, जो पुलिस है उसे पुलिस बोलना, नहीं, जो चोर है उसे चोर कहना, जो गलत है उसे गलत कहना, है ना। आप किसी को एक्सपोज करने के लिए इसका इस्तेमाल करते हैं, बिना डरे, किसी की गलत हरकतों से पर्दाफाश कर सकते हैं, ये इसका मीनिंग है। गलत को गलत बोलना। ये देखिए <clears throat> I did nothing wrong, मैंने कुछ गलत नहीं किया। When I exposed Nitin's extra marital affairs. Extra marital affairs का मतलब है विवाह से अलग, हाँ, उसके जो अफेयर्स चल रहे हो, अपने पार्टनर को चीट करने वाली चीजें। तो मैंने कुछ गलत नहीं कहा किया जब मैंने नितिन के एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर्स को एक्सपोज किया, because I just called a spade a spade. मैंने सिर्फ गलत को गलत ही तो बोला, चोर को चोर ही तो बोला, तो मैंने कुछ गलत नहीं किया जब मैंने इस काम को किया। तो <clears throat> नंबर थ्री, इजीली समझा जा सकता है, कॉल इन क्वेश्चन या कॉल इन टू क्वेश्चन, मतलब किसी बात पर संदेह करना, संदेह करना या सवाल खड़े करना, ये ज्यादा सरल रहेगा आपके लिए। सवाल खड़े करना, ऑब्जेक्शन करना, है ना। ये देखिए कॉल इनटू क्वेश्चन, सवाल खड़े करना, क्वेश्चन मतलब सवाल, तो सवाल खड़े करना यानी कि डाउट करना, डिसअग्री करना, ऑब्जेक्ट करना। ये देखिए डाउट ओवर, डिसअग्री, ऑब्जेक्ट, है ना, इस तरीके से विद-, वि-, विद-, विरोध करना जिसको कहा जा सकता है, संदेह करना। As a prolonged member of the party, party का एक पुराना सदस्य होने के नाते, प्रोलॉन्ग्ड का मतलब है दीर्घकालिक, लॉन्ग मतलब लंबा, दीर्घकालिक मतलब बहुत पुराना, बहुत पहले का सदस्य होने के नाते। कई बार प्रोलॉन्ग्ड एडजेक्टिव को <clears throat> डिजीज के लिए भी इस्तेमाल किया जाता है, बहुत पुरानी बीमारी को प्रोलॉन्ग्ड डिजीज कहा जाता है। तो पार्टी का बहुत ही पुराना सदस्य होने के नाते I call in question over the candidature. Candidature का मतलब होता है पात्रता, पात्रता का सीधा संबंध है योग्यता से, of some lately included members. Lately included members का मतलब है वो लोग, वो सदस्य जिनको अभी शामिल किया गया है पार्टी में। तो कोई कह रहा है कि पार्टी का एक पुराना सदस्य होने के नाते अभी हाल फिलहाल में जिन लोगों को पार्टी में शामिल किया गया है, मैं उनकी पात्रता, उनकी योग्यता पर सवाल खड़ा करता हूं, मुझे उनकी योग्यता पर संदेह है, सवाल है। Number four, call it a day. ये बहुत पॉपुलर इडियम है, बहुत पॉपुलर इडियम है। कार्य को स्थगित करना। अब इसके दो अर्थ हैं, एक तो नाइन टू फाइव की जॉब हो आपकी, मतलब नौ बजे गए, पाँच बजे बैग उठाया चले गए। एक तो ये है कॉल it a day, भाई दिन भर काम किया, आप काम बंद, call it a day. Day सो देखिए एक और ईडियम होता है कॉल it a night, जो कि पॉपुलर नहीं है। ये तब इस्तेमाल होता है जब आप नाइट शिफ्ट में हो या फिर आप जैसे कि देर रात तक कोई काम कर रहे हो, पढ़ा पढ़, पढ़ रहे हो, ग्यारह बज गया, बारह बज गया, फिर आपने कहा अब रखते हैं, है ना, it's too late, let's call it a night. तो अब कार्य को स्थगित करते हैं, काम को रोकना नॉर्मली एक प्रोसेस के साथ। वो प्रोसेस क्या है कि आप सुबह समय से ऑफिस गए ड्यूटी करने के लिए, दिन भर आपने काम किया, अगर आपकी जॉब नाइन टू फाइव है या टेन टू सिक्स है तो पाँच बजे या छः बजे जब आपका समय ओवर हो रहा है तब आप बोलेंगे I am going to call it a day now, मतलब अब मैं बैग उठा के घर जा रहा हूँ। और दूसरा, कार्य का स्थगन करना, इसका तब भी यूज किया जाता है जब आप धरना प्रदर्शन कर रहे हो, चक्का जाम आपने कर दिया हो, मतलब आप <clears throat> आपकी कुछ डिमांड्स हैं, आप लेबरर्स हैं, वर्कर्स हैं, एम्प्लॉइज हैं, आपकी कुछ डिमांड्स हैं जिन्हें जो मैनेजमेंट है वो सुन नहीं रहा है, तो फिर आप बोलेंगे ठीक है अब कोई काम नहीं करेंगे हम। जैसे अभी देखिए ना बिजली कर्मचारियों ने किया था, तो they called it a day, क्योंकि उनकी मांगे नहीं मानी जा रही थी। तो दो अर्थ हैं, एक तो नाइन टू फाइव की जॉब हो तो काम को रोकना, और दूसरा जब आप अपनी डिमांड्स को के ना सुने जाने पर चक्का जाम कर दें, है ना, काम ही ना करें, धरना प्रदर्शन करें, वो भी कॉल it a day. ये देखिए, गो ऑन अ स्ट्राइक और स्टॉप वर्किंग फॉर the day, या तो धरना प्रदर्शन करना या फिर stop working for the day. Example देखिए, our company usually calls it a day at six P M. हाँ, ये पहला वाला मीनिंग है, ये नाइन टू फाइव की जॉब वाला, हमारी कंपनी रोज छह बजे बंद हो जाती है। दूसरा एग्जाम्पल भी है, उसको देखिए, the union of workers called it a day when the management repeatedly denied accepting the demands of the workers. जब मैनेजमेंट ने बार-बार वर्कर्स की डिमांड्स को मानने से इनकार कर दिया, तो फिर ऐसे में यूनियन ऑफ वर्कर्स ने क्या किया, कार्य का स्थगन कर दिया, धरना प्रदर्शन किया। Number five, call names. Call names का मतलब है किसी पर कीचड़ उछालना, अब्यूसिव लैंग्वेज का यूज करना, अब्यूसिव लैंग्वेज का, अभद्र भाषा का प्रयोग करना। ये देखिए, अब्यूज करना, क्रिटिसाइज करना, है ना, कॉल नेम्स का ये मतलब है। किसी को अपशब्द बोलना, किसी को क्रिटिसाइज करना, खास तौर पे गाली देना। बहुत ही पॉपुलर ईडियम है, बहुत पॉपुलर है। इनफैक्ट इसे फ्रेज के जैसे यूज किया जाता है, नाउन फ्रेज बना करके। कॉल नेम्स, किसी को अपशब्द बोलना, गाली गलौज करना, है ना, गाली देना। इसको समझाने का एक तरीका है कि एक व्यक्ति के एक बहुत सारे नाम रख लेना।
अब एक व्यक्ति के बहुत सारे नाम या तो आप तब रखते जब आपको उससे बहुत लगाव हो, बहुत अटैचमेंट के चलते आप उसको बहुत सारे नामों से बुला रहे हो, या फिर आप उसको गालियाँ दे रहे हो, तब भी व्यक्ति दूसरे व्यक्ति के तमाम नाम रख देता है, ये गलियाँ, ये गाली देता है, वो गाली देता है। तो कॉल नेम्स को आप ऐसे चाहे तो याद कर सकते हैं कि एक व्यक्ति के बहुत सारे नाम रख देना मतलब अब्यूजिव लैंग्वेज का, अब्यूजिव वर्ड्स को यूज करना। ये देखिए, we often call names rich, हम अक्सर अमीर लोगों को गालियाँ देते हैं, but wish to be the same one day, और एक दिन हम वो ही बनना चाहते भी हैं। ऐसा होता है कि हम आप अक्सर अमीर लोगों को गालियाँ भी देते हैं और स्वयं भी अमीर बनना चाहते हैं। Number six, can't hold candle to the sun. Hopefully इसको पढ़ के ही आप जान गए होंगे इसका क्या मीनिंग है। सूरज को दिया दिखाना, बेकार का काम करना, सूरज को दिया दिखाना, जिससे कोई आपकी मैचिंग नहीं, जिससे कोई आपका कंपैरिजन नहीं है, उससे कंपटीशन करना, उससे कंपीट करना, उससे मैच करना, उससे कंपैरिजन करना एक तरीके से। कहाँ सूरज, कहाँ आप दिया। तो can't hold a candle to the sun मतलब hold a candle to the sun मतलब मैच कराने की कोशिश करेंगे, can't hold a candle to the sun मतलब मैच नहीं करा पाएँगे। ठीक है, सूरज को दिया नहीं दिखाया जा सकता, जहाँ तुलना नहीं हो सकती वहाँ तुलना नहीं हो सकती एक तरीके से। ये देखिए ना, unable to measure up to someone और something, measure up to someone, किसी के बराबर टिकना या किसी वस्तु के बराबर टिकना, घटना के बराबर टिकना, है ना, और ना टिक पाना, अनेबल हो जाना। तो can't hold a candle to the sun का मतलब है जब आप योग्यता में किसी दूसरे से पीछे रह जाएँगे, मैच नहीं कर पाएँगे, है ना, इस तरीके से। ये देखिए, not one of her drawings can't hold a candle to yours, मतलब उसने तमाम ड्राइंग्स की है लेकिन उसकी एक भी ड्राइंग, एक भी ड्राइंग आपकी ड्राइंग के मुकाबले नहीं टिकेगी। मतलब कोई मैच नहीं है आपकी ड्राइंग्स और उसकी ड्राइंग्स में, उसकी एक भी ड्राइंग्स आपकी ड्राइंग के बराबर नहीं अच्छी है, नहीं मैच कर सकती, नहीं टिकेगी आपकी ड्राइंग्स के आगे, उसकी एक भी ड्राइंग नहीं टिकेगी। Number seven, cap the globe. So cap का मतलब ही होता है कवर करना, कब्जे में लेना, ग्लोब दुनिया। ये देखिए इमेज, कैप द ग्लोब मतलब सब कुछ अपने कब्जे में कर लेना एक तरीके से ये, या हर मुसीबत को पार करना, एक बड़ा काम हो, एक बड़ा दायरा हो, एक बड़ी चुनौती हो।
हाँ, लेकिन आप उसे पूरा करें, कैप द ग्लोब जिसको कहा जा सकता है। एक चैलेंज को सरपास करना, इनफैक्ट सभी चैलेंजेस को सरपास करना। ये देखिए आगे निकलना, गो थ्रू। जैसे आप अ, <clears throat> ऐसे बोल सकते हैं, समंदर आपने पार कर लिया, एक बहुत ही बड़ी नदी आपने पार कर ली, तो you cap the globe, to surpass everything, हर चुनौती को पार करना। एग्जाम्पल देखिए, are you ready to cap the globe before entering this thick forest? आप इस बहुत घने जंगल में घुसने तो जा रहे हैं, पर क्या आपको यकीन है कि आप इससे बाहर निकल जाएँगे? Are you ready to cap the globe before entering this thick forest? इस घने जंगल में प्रवेश करने से पहले आपको लगता है कि आप इसको पार कर जाएँगे? ऐसा तो नहीं कि बीच में फंस जाएँगे। नंबर एट, कैप्टिव ऑडियंस, बहुत ही स्ट्रॉन्ग आइडिया में बहुत दफा पूछा गया है पेपर में, ठीक है। कैप्टिव ऑडियंस, ऑडियंस मतलब दर्शक, श्रोतागण। कैप्टिव का मतलब जो बंधा हुआ हो, जिसे कैप्चर कर लिया गया हो, जिसे नियंत्रण में कर लिया गया हो। जैसे जैसे क्लास हो, क्लास में जो स्टूडेंट्स होते हैं वो कैप्टिव ऑडियंस होते हैं। भले ही क्लास बोरिंग लग रही है पर स्टूडेंट जा नहीं सकते ना, तो वो कैप्टिव ऑडियंस है। समझ रहे हैं ना? जहाँ पर ऑडियंस के पास ये राइट या फिर ये लिबर्टी कम है कि अगर उसका मन करे तो वो सभा को छोड़कर जा भी सकता। तो कैप्टिव ऑडियंस का ये मतलब है। कई बार कैप्टिव ऑडियंस जो है, जो स्पीकर है, जो परफॉर्मर है, जो आर्टिस्ट है, उसकी योग्यता से भी ऑडियंस कैप्टिव हो जाती है। जैसे कोई मूवी, कोई शो, कोई प्ले इतना अच्छा है कि लोग अपनी कुर्सियों से चिपके रहे पूरा एक घंटा दो घंटे, बोलते नहीं है, अपनी कि, बिना किसी के कहने पर अपनी इच्छा से अपनी कुर्सियों से वो चिपके रहे, तो they became captive audience, है ना। आपने परफॉर्मेंस इतनी अच्छी दी कि लोग उठे ही नहीं अपनी सीट से, सीटों पे चिपके रहे, जमे रहे, तो कैप्टिव ऑडियंस बन गए। और जैसे कि मैंने कहा स्कूल्स में स्टूडेंट्स, टीचर अच्छा ना भी पढ़ा रहा हो तो भी उन्हें क्लास तो अटेंड करनी ही है ना करनी, तो कैप्टिव ऑडियंस वहाँ भी है। जहाँ पर ऑडियंस के पास लिबर्टी ना हो या फिर ऑडियंस को बहुत ज्यादा इंप्रेस किया गया हो। ये देखिए, audience that is prevented from leaving and therefore obligated to listen, है ना। एक ऑडियंस जिसे रोका गया हो छोड़कर जाने से, जिसकी वजह से अब उसको सुनना ही पड़ेगा, खास तौर पे। Our boss made attendance at the panel discussion mandatory. हमारे बॉस ने पैनल डिस्कशन में अटेंडेंस को मैंडेटरी कर दिया। अब जब मैंडेटरी कर दिया तो हर किसी को आना ही पड़ेगा, thus ensuring a captive audience. इस तरीके से उन्होंने कैप्टिव ऑडियंस को इंश्योर किया कि कैप्टिव ऑडियंस होगी, हर किसी को आना है, मतलब आना है, मन हो चाहे ना मन हो। Carrot and stick policy. Carrot एक तरीके से रिवॉर्ड है, स्टिक एक तरीके से पनिशमेंट है। कैरेट मतलब गाजर, मीठा स्वाद अच्छा है, ये एक तरीके का रिवॉर्ड हुआ। स्टिक छड़ दंड देने के लिए ये एक प्रकार का पनिशमेंट है। इमेज को देखिए, एक व्यक्ति जो कि घुड़सवारी कर रहा है, एक हाथ में उसने कुछ मीठा खाने की चीज पकड़ रखी है जिसे आप कैरेट ही समझे, वो घोड़े के मुंह की तरफ करे हुए है, तो यहां से वो उसको खिलाएगा, रिवॉर्ड है, और इस छड़ से वो उसको पीटेगा भी कि जब भी कभी वो मनमानी करेगा। तो जब आप अच्छा करेंगे तो ये कैरेट मिलेगी रिवॉर्ड, जब आप अच्छा नहीं करेंगे तो ये लाठी मिलेगी आपको। तो निर्भर करेगा, कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी का ये मतलब है। अच्छा करेंगे प्रमोशन, इंसेंटिव्स, अच्छा नहीं करेंगे डिमोशन, हाँ, सैलरी को कट कर दिया जाएगा या फिर आपको फायर कर दिया जाएगा। कैरेट एंड स्टिक पॉलिसी का ये मतलब है, सजा भी देना और पनिश और, और रिवॉर्ड भी देना। अच्छा करने पर रिवॉर्ड और सजा और गलत करने पर तुरंत सजा। A successful businessman follows the carrot and stick policy towards his employees. हाँ, एक सफल बिजनेसमैन यही करता है। जब एम्प्लॉय अच्छा करता है उसे एनकरेज भी करेगा, इंसेंटिव्स भी देगा, और जब अच्छा नहीं करेगा तो फिर हर तरीके से वो उसकी आलोचना भी करेगा। कैरी ऑल बिफोर वन मतलब जीतना, है ना, फाइनली जीतना, हर चुनौती को पार कर जाना। कैरी ऑल बिफोर वन, सब हरा करके एक जगह ले आना। ओवरकम ऑल ऑपोजिशन और ऑब्स्टेकल, सभी चुनौतियों को, सभी विरोधियों को हरा देना, सभी चुनौतियों को पार करना। कैरी ऑल बिफोर वन। जब कोई व्यक्ति नौकरी पाता है तो वो दुनिया भर की तमाम चुनौतियों से लड़ता हुआ, जूझता हुआ फिर वो जीतता है। जब चुनाव में कोई पार्टी जीतती है तो वहां भी बहुत सारे चैलेंजेस उसके पास होते हैं। हम्म, जातीय समीकरण साधना, युवाओं को साधना, है ना, अनएम्प्लॉयमेंट की बात करना, तमाम ऑप्शंस होते हैं। एजुकेशन को भी मैनेज करना, फिर सभी चुनौतियों को पार करते हुए फिर फाइनली जीतना। सो ओवरकम ऑल ऑपोजिशन और obstacle. She carried all before one and topped the UPSC exams. उसने सारी चुनौतियों को पार किया और यूपीएससी एग्जाम्स को टॉप किया। मुझे याद है ये सेंटेंस मैंने काफी पहले लिखा था, कुछ वक्त पहले ईरा सिंघल नाम की एक physically challenged, differently abled ma'am ने यूपीएससी टॉप किया था। फिर उनका इंटरव्यू किया गया, पता चलता है कि चूंकि वो फिजिकली चैलेंज थी तो उनके सामने बहुत प्रकार की चुनौतियां थी, पर उन चुनौतियों को पार करते हुए उन्होंने सिर्फ ना, ना सिर्फ यूपीएससी एग्जाम को क्वालिफाई किया बल्कि उसे टॉप भी किया। तो सभी चुनौतियों का सामना करते हुए उनको हराना, it means to carry all before one, जीतना एक तरीके से। So this way we have come to the end of today's session. Hopefully आपने एंजॉय किया होगा। नोट्स बनाते चले, इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को नोट करते हुए चले। Thank you so much, bye bye, take care, have a good day.